नमस्कार, आइए देखते हैं बहुत ही प्रसिद्ध Raag_Malkauns का बहुत ही प्रसिद्ध Bandish Chhota Khayal, जो कि तीन ताल में निबद्ध है। देखते हैं स्वरलिपि नोटेशन। सबसे पहले देख लेते हैं इस बंदिश के बोल। स्थायी, Koyaliya_Bole Amwa की डार पर, ऋतु बसंत को देत संदेशवा। अंतरा, नव कलियन पर गूंजत भंवरा, उनके संग करत रंगरेलिया, यही बसंत को देत संदेशवा। अब देखते हैं इसकी स्वरलिपि नोटेशन, यानी Chhota Khayal Malkauns राग में स्वरलिपि नोटेशन, जो कि भातखंडे स्वरलिपि पर आधारित है, यानी भातखंडे स्वरलिपि पद्धति पर आधारित मालकौंस राग का बहुत ही प्रसिद्ध बंदिश, उसका नोटेशन। स्थायी, सबसे पहले ऊपर Raag_Malkauns का स्वर दिया गया है, उसके नीचे बंदिश के बोल हैं। सा सा गा सानी सा, धामा धानी सा, साधा नीधा मामा। उसके नीचे बोल है Koyaliya_Bole Amwa की डार पर। गा गा मा धानी सानी सा सा, गा माधा गामा गा सा, ऋतु बसंत को देत संदेशवा। ये आप तीन ताल पर लिपिबद्ध देख रहे हैं। तीन ताल में जैसा कि सोलह मात्रा होते हैं, चार चार मात्राओं के चार विभाग होते हैं, तो आप सोलह मात्राओं पे आप इसको विभाजित करेंगे, जो चार चार मात्राओं पर चार विभाग होंगे, यानी चार चार मात्राओं के चार विभाग यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे। ये पहले विभाग में चार मात्रा, फिर दूसरे विभाग में चार मात्रा, इस प्रकार चारों विभाग में चार मात्रा है। और इस बंदिश की शुरुआत खाली से हो रही है, जैसा कि आप देख रहे हैं। ये जीरो, सबसे पहले जीरो का चिन्ह है, ये तीन ताल में जीरो नौवीं मात्रा पर होती है और ये खाली का चिन्ह है, तो इसलिए यह बंदिश नौवीं मात्रा से शुरू हो रही है। तीन मतलब तीसरी ताली, ये जो क्रॉस देख रहे हैं ये सम है, ये पहली मात्रा है। ताल के हिसाब से आप देखेंगे तो ये क्रॉस ये पहली मात्रा है, तो ये बंदिश नौवीं मात्रा से शुरू हो रही, यानी खाली से शुरू हो रही है। अब देखते हैं इसका अंतरा। गा गा मामा धा धा नी धा सा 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 गानी सा सा, नव कलियन पर गूंजत भंवरा, नी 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 सा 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 धा धा धानी धा धा मामा उनके संग करत रंग रेलिया। सा सा मागा सा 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 धामा धानी धामा गासा। यहाँ पर आप जो दे देख रहे हैं यह मिसप्रिंट है। यहाँ पर आप अपनी सुविधा अनुसार कोई भी स्वर लगा सकते हैं, धा भी लगा सकते हैं, मा भी लगा सकते हैं, गा भी लगा सकते हैं। तो धामा गासा भी कर सकते हैं, मामा गासा भी कर सकते हैं, गामा गासा भी कर सकते हैं। ये जो आखिरी में जो आप यहाँ पर दे मिसप्रिंट देख रहे हैं इसकी जगह पर, इसके स्थान पर। यही बसंत को देत संदेशवा। इस बंदिश का लेखन आप किसी भी परीक्षा में कर सकते हैं। विभिन्न परीक्षाओं में Chhota Khayal पूछा जाता है, तो ये बहुत ही प्रसिद्ध बंदिश है Raag_Malkauns पर, जिसका उपयोग आप कहीं भी कर सकते हैं लिखने के लिए। और आप चाहें तो इस बंदिश को आप गा भी सकते हैं, गाने का भी आप अभ्यास कर सकते हैं। थोड़ा सा अब हम देख लेते हैं Raag_Malkauns का संक्षिप्त परिचय, आपको सुविधा हो जाएगी। ये भैरवी थाट से उत्पन्न राग है। इसमें जाति औडव औडव है। इसका वादी माँ, संवादी सा। इसमें जो स्वर लगते हैं गा धा नी कोमल, अन्य स्वर शुद्ध, वर्जित स्वर रेपा। इसका समय जो है गायन वादन समय रात्रि का तृतीय प्रहर। समप्रकृति राग यानी इससे मिलती जुलती राग है चंद्रकौंस। इसका आरोह नी सा गामा धानी सा, अवरोह सा नी धामा गामा गा सा। इस राग की पकड़ है मा गा मा धा नी धा मा गा सा। दोस्तों, हमें उम्मीद है हमारा यह प्रयास आपको जरूर पसंद आएगा और यदि हमारा प्रयास अच्छा लगे तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। साथ ही इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, शेयर और कमेंट्स भी करना नहीं भूलें। और आपको और भी कुछ जानकारी प्राप्त करनी हो, कुछ हमसे जानना चाहते हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर आप हमें कमेंट कर सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे आप तक आपकी बात पहुंचाने का। धन्यवाद।